कि नमस्कार दोस्तों मैं विकास जैस्वाल आप सभी का एक बर मैं फिर से अपने चैनल में स्वागत करता हूं आज मैं आप लोगों को बिल्बुक बनाने और कुछ देश लिजे डिजाइन जो की वो गोलते हैं कि सुरू से बताइए इसको कोरल रा ओपन कैसे करना है कैसे कै सेलेक्ट करना क्या क्या तो मैं आज मैं सुरू से स्टार्ट से मैं बता रहा हूं आप लोग देख सकते हैं हम कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं और मेरा एक कोरल रवारा ओपन हो रहा है यह काफी पूराना वर्जन है तो आपनों पास इसे नए वर्जन भी होंगे त मैं दूंगा अब आप देख लिजिए यहां पर एक देखी पॉप आचुका है और यहां पर देखी लिखा है नियू आप कुछ क्रियेट करने वाले हैं तो इसके लिए और दूसरे मैं रिसेंट्ली मैं इससे पहले जो यूज किया हूं तो मैं उसके बारे में देखा रहा है और थीसरे नंबर पे है ओपें तो आप जो भी फाइल से व करके रखे हैं आप यहां से डूंड करके ओपें कर सकते हैं तो चलिए हम कुछ नया क्रियेट करने वाले हैं तो नया पाइप पैसलेक्ट कर लिया यह देखिए हमारा यह फोर स्लेक्ट हुआ है शुरू से हम सीखते हैं पहले मैं इसका size mm मैं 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 इसको इंच में कर देता हूं और बिल्बू का जो size होता है साथ बाइपांच साथ इंची रहुता है और पांच इंची चोड़ा होता है तो मैं एक rectangle और साते की देता है इस तरह से तो हमारा देखे एक फूरपेज़ है इस पे हम एक बार में दो पेज़ बना सकते हैं जब बैंडिन इन लेगा प्रिंट होने कि बाद fringe करते हैं तो उसके बातंब बीच से काड़ दिया जाता है जैसे कि आप देख सकते हैं आप एक दूसरा तरीका है आपको रेक्टेंगल लेने के लिए रेक्टेंगल टूल पर क्लिक किजिए आप यहां से इस तरह से ड्रॉ करके भी आप ले सकते हैं तो यहां पे थोड़ा साइज मैं इसको देता हूं पांच साथ इंचे त्यार हो चुका है अब हम इसकी आउटलाइन जो है थोड़ा सा मोटा करते हैं बोल्ड करते हैं इस तरह से देख लीजिए अब हमें जिस भी दुकान का जिस भी सौप का या कोई भी ऑफिस कंपनी का जो भी बिलूग बनाना हो हम उस कंपनी का में टाइटल ड की देता हूं आपको जिसका भी बनाना हो आप उसका नाम लिख दीजिए इस तरह से और हमें इसको सेंटर में लेना होगा तो सेंटर में लिए हमें कि हमसे गाइडलाइन से लेलते हैं इस तरह से और हम इसको सेलेक्ट करके सेंटर में करते हैं इसका साइज कुछ और मैं ब इसका एड्रेस डालेंगे यह सोब कहां पर है उसका एड्रेस डालेंगे तो हमारा पता है कशनारवा तो हम पना लोकल जो है हम उसी को डाल दे रहे हैं देख लिए इसमें हम दो फॉंट यूज करने वाले हैं एक तुराज फॉंट है और एक भारतिय फॉंट का जो 82 आप लोग खास करके ध्यान दीजिए कि ज्यादा भरा भरा सा ना लगे बिल्कुल सिंपल सा बनाना है जो अच्छा दिखने में अच्छा लाए ऐसा नहीं कि हमें पूरा बिल्बुक बनाने के लिए दिया गया है तो हम उसे पूरा भर देते हैं खाली दिख रहा तो ऐसा कु जो ची सिंपल सा खाली-खाली बनाई है आपके कश्चा बहुत ही पसंद करेंगे तो हम नीचे इस पर लीग देते हैं जैसे क्या क्या यह वर्क करते हैं इनके बारे में लिग देते हैं तो हमारे यहां इस तरह से मृष कंटर में जबलते हैं इसको भी अब हम इक लाइं ड क्वालींग टूल है इसको आप इसका सॉट्ट कर यह सा है और अब डिड्याज करते हैं तो आटोमेटिक वहां प Jesus और रहा से एहां तक इसको ड्रॉग कर लेते हैं और इसक供 जीम करp मिलाते हं और इसका ठीकनेस अचारी कर लेक máximo हम हमारा कुछ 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 तयार हो चुका है कि आप लोग जल्दवाजी नहीं करना आप लोग जितना आप इस पर टाइम देंगे आप उतना ही असानी से बहुत ही बेहतरीन डिजाइन कर सकते हैं નमार अब को अ तो यह हमने दो लाइन ले लिए हैं अब हम इसी को कॉपी करेंगो टेक्ष्ट है हम इसको प्लस की से कॉपी ड़िसके कॉपी कर लेंगे एक बाइए तो इसका कॉपी हो जाएगा तो हम अब हो आ है फ़ो ईसका का नाम सरोशरी जो भी आपना चाहता है जो कस यहां से मैं लेकर के यहां तक करूगा है फिर से हम इसको जूम करके देख मिला लेते हैं सही है देखिए इधर बाहर निकला हुगा है तो हम इसको यहां से ऐसे छोटा कर लेंगे हैं मैं इसका भी थिकनेस ज्यादा करता हूं उन्हीं वराबर अब देख लिजिए अब ठीक इन्हीं को कॉफी करके हम यहां पर आगे ले जाएंगे अब यहां पर ले जाने के बाद हो गया हमारा दिनांक जो डेट होता है हम उसका डाल देते हैं दूसरा हो गया हमारा क्रमांक और तीसरा हो गया या बूक संख्या इसको लिख देते हैं सीधा बूक संख्या और ज्यादा आप लोगों के पास बनाने के लिए दिया है तो बुक संख्या आप लिख सकते हैं नहीं भी लिखें कुछ चलेगा तो यह हमारा इंटरफेस कुछ तयार हो चुका है अब हमें इसका नीचे का तयार करना है तो हम यहां से एक और कॉपी कर लिए दूसरा एक और कॉपी कर लेते हैं इसमें ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं है दोस्तों बस कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करते जाए आप लोगों का विल्वुक तयार हो जाएगा बहुत ही इसजी है बहुत ही सिंपल है हम यहां तक ले लेते हैं इसका और एक लाइन यहां से सीधार कर देंगे और इसका थीकले संग बढ़ा लेते हैं मि इसमें लिखने वाले है करम संख्या सेंटर में ले जाते हैं कि दूसरे वाले में इसका मात्रा राले कितना संख्या ले रहा है उसका मात्रा और बचा कि मिलेbooks कितना हुआ अब उसी तरह से इस लाइन को हम कॉंपी कर लेते हैं नीचे तक यह हमारा हो गया और इसके भी हम कॉंपी कर ले रहे हैं अब यह जो लाइन है हम इसको थोड़ा सा एड़ेस्ट करने की पोसिस करेंगे इस तरह से यह उपर चला जाएगा अब इसको हम लिग देत हैं रूपय सब्दों में हम यहां तक कर देते हैं और इसको भी हम उपर कर देते हैं अब इसी वाले को कॉंपी करेंगे यहां पर लेकर आजाने और यहां पर लिग देते हैं टोटल तो दोस्तों हमारा फोड़ा सावर हमें काम बाकी है जो हम करी लेते हैं यहां पर नीचे signature होगा जो ओनर है जो दुकान के मालिक है उनका signature होगा तो हैं पर हम तरफ हम ढॉलेते हैं ग्राहक का अब हम यहां पर कुछ सकते हैं इस तरह से डिली आँग Exam Flex होता है ना भीका हुआ सामान वापस हुगा इस तरह से लिख दिये हैं आपको दो तो भी चीज लिखने के लिए आप लिख सकते हैं इसको हम थोड़ा सा छोटा कर दें साइज इसका इस तरह से और दोस्तों आप लोग देखा कि हमारा लगभग बन करके तयार हो चुका है बस हमें थोड़ा सा और काम बचा है यहां पर हम लिख देते हैं प्रोफ राइटर का नाम प्रोफ राइटर में मैं अपना ही डाल देता हूं विकास और इसके ठीक दूसरे तरफ मोबाइल नमबर रहेगा अब हम इससे सेव कर देते हैं इसका हम कॉपी कर लेते हैं और ठीक दूसरे तरफ लेके जाते हैं अभी हमारा बीच में थोड़ा सा ज्यादा इस पर से तो उसके टाइम फाड़ने ओड़ने में प्रावलम नहों दोस्तों यह हमारा बनकर के तयार हो चुका है आप लोग इससे देख सकते हैं अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब बाइ